नमस्कार विद्यार्थियों। विद्यार्थियों, जितने भी हमारे शरीर के अंदर जो पोषक तत्व होते हैं, जितने भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, वह हमारे शरीर के लिए अत्यंत आवश्यक है। यह हम आपको हर वीडियो में बता रहे हैं। आपको हम ये एक बार और बता देते हैं बच्चों कि यदि आपको किसी भी तरह की कोई क्वायरी आ रही है या आपको कुछ चीज़ समझ में नहीं आ रही है वीडियो के थ्रू, तो आप हमें लिख के भेज सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में, ताकि हम आपको आपकी जो क्वायरीज हैं उनको शांत कर सकें। तो हम बात कर रहे हैं विटामिन्स की, है ना। तो जो जितने भी तरह के भोज्य पोषक तत्व होते हैं वह हमारे शरीर के लिए अत्यंत ही आवश्यक होते हैं। और अब हम बात करते हैं विटामिन ई के बारे में। विटामिन ई की सबसे पहले हम रासायनिक विशेषताएं देख लेते हैं। विटामिन ई जो होता है यह पीले रंग का तेल समान रासायनिक पदार्थ है। हमने बात करी थी कौन सा विटामिन होता है पानी में घुलनशील कि वसा में घुलनशील। यह वसा में घुलनशील रासायनिक पदार्थ होता है। यह जो विटामिन ई होता है यह ताप में और जो अम्ल होता है इसके अंदर यह स्थिर होता है, मतलब ताप के अंदर और जो अम्ल होता है इन दोनों के अंदर इसका नाश नहीं होता है, इसका विघटन नहीं होता है। परंतु जो क्षारीय माध्यम होता है उसके अंदर विटामिन ई को रख दिया जाए तो धीरे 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 इसका नष्ट होना चालू हो जाता है। विटामिन ई जो होता है इसको ऑक्सीकरण प्रतिरोधक पदार्थ का भी नाम दिया गया है, क्योंकि यह शरीर में ऑक्सी ऑक्सीकरण प्रतिरोधक का कार्य करता है, जो कि हमारे शरीर के लिए अत्यंत आवश्यक होता है। ये तो हो गई इसकी रासायनिक विशेषताएं। अब हम देख लेते हैं विटामिन ई जो होता है वो हमारे शरीर के अंदर क्या-क्या कार्य करता है। विटामिन ई का जो सबसे पहला कार्य होता है वो विटामिन ए तथा कैरोटीन का ऑक्सीकरण होने से रोकना। यह भी हमने यहाँ देखा कि इसकी विशेषता यह होती है कि ऑक्सीकरण प्रतिरोधक कारक होता है। तो शरीर के अंदर जब विटामिन ए और कैरोटीन ले लिया जाता है तो विटामिन ए और कैरोटीन को ऑक्सीकृत होने से रोकने का जो कार्य होता है वह विटामिन ई का होता है। शरीर के अंदर लाल रक्त कणिकाएं पाई जाती है, ब्लड आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स ब्लड के अंदर पाए जाते हैं। तो जो आरबीसी होते हैं यानी कि लाल रक्त कणिकाएं जो पा, पाई जाती है शरीर में, उनके निर्माण में प्रमुख सहायक कारक जो होता है वह प्रमुख सहायक कारक कौन होता है? विटामिन ई होता है। ठीक है, तो विटामिन ई का दो प्रमुख काम हो गए। सबसे पहला कार्य क्या हो गया? विटामिन ए को कैरोटीन को ऑक्सीकृत होने से रोकना, और दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारे शरीर को चलाता है, जो हमारे शरीर में ऑक्सीजन एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है, भोज्य पदार्थों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है, डब्ल्यूबीसी आरबीसी जो होती है, उस आरबीसी का लाल रक्त कणिकाओं का जो निर्माण का कार्य होता है, वह निर्माण का कार्य किसका होता है? विटामिन ई का होता है। कोशिकाओं की रचनात्मक एकता बनाए रखने की, यानी रचनात्मक एकता से तात्पर्य होता है कि जो विटामिन ई होता है, जो आ, जो कोशिकाएँ होती है शरीर की, जो मूलभूत इकाई होती है कोशिका, उसकी जो आसपास की जो लेयर होती है, उस लेयर की रचनात्मक इकाई होती है। तो इस लेयर को बनाने का कार्य कोशिका झिल्ली का, कोशिका का कोशिका आवरण का बनाने का जो कार्य होता है, वह कार्य कौन करता है? विटामिन ई का कार्य करता है। सबसे इंपॉर्टेंट जो मनुष्य में जो होता है वह प्रजनन में सहायक होता है। जितनी भी यौन ग्रंथियां मनुष्य में पाई जाती हैं, पुरुषों में और महिलाओं में दोनों में अलग-अलग तरह की ग्रंथियां पाई जाती हैं। तो महिलाओं और पुरुषों में जो अलग-अलग तरह की यौन ग्रंथियां पाई जाती हैं, उनको स्टिमुलेट करने का, का, का कार्य, उनको नियमित करने का कार्य, उनको नियंत्रित करने का कार्य ये किसका होता है? विटामिन ई का होता है। यदि किसी तरीके से शरीर के अंदर विटामिन ई की कमी हो जाती है तो निश्चित तौर पर यह जो व्यक्ति की प्रजनन क्षमता होती है उसके ऊपर गहरा प्रभाव डालती है। न्यूक्लिक अम्ल और प्रोटीन के मेटाबॉलिज्म में भी, चयापचय में भी यह एक प्रमुख रोल करता है। यानी हमारे शरीर के अंदर यदि देखा जाए तो इसका मुख्य कारण होता है ऑक्सीजन का प्रतिरोधक कार्य करना, इसका मुख्य कार्य होता, कार्य होता है लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण में करना, और सबसे इंपॉर्टेंट कार्य होता है कि यौन ग्रंथियां जो होती हैं उनको नियमित करने का कार्य, उनको नियंत्रित करने का कार्य, उनको स्टिमुलेट करने का कार्य किसका होता है? विटामिन ई का होता है। विटामिन ई की कमी हो जाए हमारे शरीर के अंदर तो क्या प्रभाव पड़ेगा, इसके बारे में हम जानकारी ले लेते हैं। विटामिन ई की यदि कमी हो जाती है शरीर के अंदर तो निश्चित रूप से हमने जब हमने देखा यहाँ पे कि ये प्रजनन में सहायक है, तो सबसे इम्पोर्टेंट जो आ, कमी हो जाती है शरीर में यह होती है प्रजनन क्षमता में कमी। पुरुष एवं महिलाओं की जो ग्रंथियां होती हैं उससे स्त्रवण नहीं हो पाता यौन ग्रंथियों से, और ग्रंथियों से स्त्रवण नहीं होने के कारण प्रजनन क्षमता जो होती है उसके अंदर कमी पाई जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं यकृत में नेक्रोसिस। यह चूहों पे स्टडी की गई थी कि चूहों को विटामिन ई की जो डोज थी उनको नहीं दी गई, उससे क्या फर्क पड़ा कि जो यकृत होता है हमारे शरीर के अंदर उसकी जो कोशिकाएं होती है, यकृत को जो बना हुआ हिस्सा होता है, जिस जो, जो कोशिकाएं जो उनका निर्माण करती हैं वह धीरे-धीरे टूटने लग गई और धीरे-धीरे धीरे जो लिवर होता है, जो यकृत होता है, वह नष्ट होने लग गया। यही चीज़ देखी गई मनुष्यों में। मनुष्य में विटामिन ई की कमी के कारण से जो यकृत होता है उसकी जो लेयर होती है, अंदर की लेयर, वो धीरे-धीरे जो कोशिकाएं होती हैं वह धीरे-धीरे डैमेज होने लग जाती है, यानी जो यकृत होता है अपने आप में ही समाप्त होने लग जाता है, है ना। तो जो अपने आप में यकृत समाप्त होने लग जाता है उसको बोलते हैं यकृत में निक्रोसिस का होना।
मांसपेशियों में ऐंठन, बट ऑब्वियस सी बात है जब आपका ऑक्सीकरण का जो प्रतिरोधक कार्य नहीं हो पाता है, यानी ऑक्सीकरण खूब सारा होने लग जाता है, तो आपके जो शरीर के अंदर की जो मांसपेशियां हैं उसके अंदर दर्द एवं ऐंठन का होना स्वाभाविक ही होता है। नेक्स्ट है इरिथ्रोसाइट हीमोलाइसिस। इरिथ्रोसाइट हीमोलाइसिस का तात्पर्य होता है कि शरीर के अंदर जितनी मात्रा में लाल रक्त कणिकाएं बनती हैं उतनी लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण नहीं होना, है ना, क्योंकि निर्माण का कार्य किसका होता है? विटामिन ए का। हमने यहाँ विटामिन ए के कार्य देखे तो हमने देखा लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण का कार्य किसका होता है? विटामिन ई का होता है। अब विटामिन ई का जो का, कार्य की कमी हो जाती है शरीर के अंदर, तो विटामिन ई की कमी के कारण से इरिथ्रोसाइटिस हीमोलाइसिस नामक रोग हो जाता है। इस रोग के कारण से शरीर के अंदर लाल रक्त कणिकाएं का निर्माण नहीं होता, ठीक है। अब आप देख लीजिए विटामिन ई जो होता है वह हमारे शरीर के अंदर कितना इंपॉर्टेंट रोल रोल प्ले करता है। विटामिन ई जो होता है वह हमारे शरीर के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। विटामिन ई भले ही रोल जो होता है वो बहुत सारे अलग न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं उसके अकॉर्डिंग नहीं देखा जाता है, उसके अकॉर्डिंग लेवल पे नहीं देखा जाता। यदि हम आम जनता की बात करें तो आम जनता विटामिन ए है, विटामिन डी है, आ, कैल्शियम है, फास्फोरस है, इसके बारे में बात करती है या प्रोटीन के बारे में, ठीक है। इसके अलावा कोई हम बात नहीं करते, परंतु हर न्यूट्री न्यूट्रिशन जो होता है, न्यूट्रिएंट जो होता है, उसका हमारे शरीर के अंदर एक अहम रोल होता है। इसलिए जब हम आप भोजन की थाली रखें तो आप इस बात का ध्यान रखें कि शरीर के अंदर आवश्यक सारे न्यूट्रिशन जो होते हैं और न्यूट्रिशन हमें न्यूट्रिएंट जो होते हैं वो हमें न्यूट्रिएंट लेने बहुत ही ज़रूरी होते हैं। विटामिन ई की कमी से बहुत सारे रोग हो जाते हैं जो प्रजनन, अब अब आप देखिए यकृत पे कितना बुरा असर पड़ता है, आप ये देखिए प्रजनन शक्ति पे कितना उसका डायरेक्ट बुरा असर करता है। और सबसे ज़्यादा लाल रक्त कणिकाएं जो हमारे शरीर के अंदर, जो हमारे शरीर का हर कार्य करती हैं, उसी का निर्माण नहीं होता है। तो विटामिन ई जो होता है वह हमारे शरीर के लिए अत्यंत ही आवश्यक होता है। हम आपको बता दें, यदि आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में जाएं और आप अपना कमेंट लिखें, ताकि हमें लगे कि यदि हमारी तरफ से किसी तरह की कमी आ रही है तो हम आपकी उस कमी को पूरा कर सकें। और यदि आपको कोई क्वेश्चन पूछना है, कुछ चीज़ समझ में नहीं आ रही है, तो बच्चों आप हमसे कमेंट बॉक्स में लिख के उसका हम पूछ, आप पूछ सकते हैं। हमारी तरफ से पूरी कोशिश रहेगी कि हम आप उसके जो भी आप सवाल करें हम उसका आपको संतुष्ट करने का पूरा प्रयास करेंगे।